अवश्य निर्मित होता है किंतु गारे का बन्धन निर्मित नहीं होता पार तुम्हें कर्म और कारे के बीच क्या आफ़ेथ है यह जानना आवश है सभी कर्म कारे किंतु सभी कारे कर्मे कर्म उस कारे को खेते हैं जिसके साथ फल की आशा जुड़ी पनुश्य जब भी जुख की संपत्ती रशंसा की आशा रख कर कोई कारे करता है तो वो उस कारे के फल से बंद जाता है जब किसी कर्म को फल की आशा से किया जाए तो उसे सकाम कर्म योग खेते और जब किसी कर्म को बिना किसी फल की आशा से किया जाए उसे निश्काम कर्म क्यों कहते किसी कारण से उसे बार बार जन्म लेना पड़ता वास्तव में मनुष्य को कोई कर्म नहीं बांधता उस कर्म से जुड़ी आशाएं उसे बांधती वास्तव में मनुष्य को कोई गर्म नहीं बांधता उस गर्म से जुड़ी आशाएं उसे बांधती है वो कैसे माध़ा जदी इस युद्ध में तुमें विजे होने की आशा तो पाराज़त होने पर तुमें भीशन दुख होगा और वो दुख तुमसे कोई अन्य कारे करवाएगा जिसके लिए तुम्हें दूसरा जन लेना पड़ेगा और यदि तुम विजे ही होए तो तुम्हारा हंकार बड़ेगा और वो हंकार तुम्हें विश्व विजे के लिए प्रेवित करेगा तुमसे हक्याई करवाएगा और उसका पाप तुम्में बाधेगा बुजार करो यदि तुम्हें इस युद्ध में ना विजे का मोह और ना पराजा भै तो इस युद्ध के अंग में तुमें सुक प्राट होगा या दुख प्राट होगा न सुक माधाव अर्था तुम्हारा सुख दुख पताशा निराशा आहंकार युद्ध के कारण नहीं है युद्ध के साथ तुमने जो आशाएं बांधी हुई है उसके कारण है क्या ये सत्य नहीं है पाड़ सुख दुखे समेक रित्वा लाभा लाभो जया जयो तदो युद्धाई युज्यस्व नेवं बाप मवापस्यसी अर्थात सुख दुख को समान मानकर लाभ फानी जै पराजे का विचार की बिना यदि तुम्हें कौन तै तो तुम बाप के भागी नहीं बनोगे इसी को कर्म योग कहते हैं जो सांखे का ज्यान प्राप्ट कर लेता है कोई जान लेता है कि वो शरीर नहीं केवल एक आत्मा है शरीर के भोग और अनुभव तो केवल मृत्यू तक है अर्थात वास्तविक नहीं केवल माया है उसके लिए कर्मयोगी बंदा सरल हो जाता अन्तो माधब विदी कारे से बंदान निश्चत है तो क्या संसार का त्याग तरके सन्यास देना उच्चत है इसी विचार का परिणाम है कि आज ये युद्ध हो रहा है बार्थ विचार करतें जब सक्वगुण से भरे धर्म को जानने वाले लोग कर्मों का त्याग करते तब धर्म से भरे लोग भी संसार के चलाते जटी महमहीम ने संसार का त्याग ना किया होता तो आज अ धर्म इतना बढ़ता है ने और तुम्हारे पिता ने यदि सन्यास ना लिया होता तो आज प्रादा युदिश्चर सुख से राज कर रहे होते और अपनी प्रजा को न्याए और धर्म का ग्यान दे रहे होते किंतो उपद्धायक बात तो ये है पार्त कि सत्वगुण से भरे मनुष्य ही संसार को लाब दे सकते किंतो वो ही सन्यास का विचार करते जैसे जल्तो भाब बनकर उड़ जाता और कीचड कीचड वही पढ़ा रहता वैसे सत्व गुणी सज्जन लोग को संसार का द्याग कर देते और तमस से भरे अधर्मी लोग संसार में कार्रे करते इसी कारण से संसार में बाप और अधर्म बढ़ता है इंदू कर्म योग इस विजित्र स्थिती से सारे संसार का रक्षन करता है गर्म योगी फलकी आशा का त्याग करता है किन्तु गर्मों का त्याग नहीं करता वो इसी संसार में रहता है सन्यासी की भादी सारे कारे करता है किन्तु उन में लिप्त नहीं होता कर्म योगी अपनी संतानों से, स्वजनों से, अपनी प्रजा से कोई अपेक्षा या आशा नहीं रखता स्वैम उसे सन्यास का लाप होता, किन्तु समाज को संसारी की भाती लाप देता मनुष्य अपनी संतानों की सुख के लिए श्रम करता है माधब मनुष्य अपनी संतानों के लिए जो भी करता है वो ब्यबार है या प्रेम पार प्रेम माध़ तो फिर अपने कारेों के प्रती फल की इक्षा क्यों पार अविश्चे का लाव तो ब्यबार में देखा जाता है प्रेम में नहीं जो मनुष्य अपनी संतानों का चरित्र निर्मान उच्छत रूप से करता है संतानों को प्रेम और धर्म के संसकार देता है उसकी संताने भी मनुष्य को प्रेम और सुरक्षा अवश्य देती संतानों के कर्म, स्वजनों के वहवार उनके कर्म है पाठ और जब उनके कर्मों पर हमारा कोई अधिकारा तो उनसे आशाएं और अपेक्षाएं रखने का क्या प्रियोजन यदि गहन विचार करोगे पार्थ तो शीगरी ही ये जान लोगे ये जीवन में ऐसा कोई कारे नहीं है जिसके साथ आशाएं और अपेक्षाएं जोड़ना अनिवारे हो जब स्रिष्टे ही परमात्मा और मनुष्य स्वैम परमात्मा का आंश है तो सारे कारे परमात्मा ही करते मनुष्य स्वैम कुछ नहीं करता यही कर्मयोग का मूझ जिक थांद है पार तुम्हें भी कर्मयोगी बनकर ये युद करना आवर्षक है पार त्रे गुणिया, विश्या, वेदा, निस्त्रे गुणियों भवार जना निर्दवंधो, निर्थ्यसत्व, निर्योग, शेम, आत्मवार तीन गुणों का त्याग करके मेरे गुण बन जाओ पार इस द्वन जिसे मुक्त हो जाओ सदा सक्व और पार परमात्मा में बुद्धी लगाकर करतव्य का बहन करते रहो कुछ प्राप्ट करने की इक्षा और कुछ प्राप्ट किये हुए का रक्षन करने का विचार ज्याग दो पार और अपनी आत्मा को स्वतंत्र करते मरन रहे पार कर्मन वाद का रस्दे मा फलेशू कदाचना मा कर्म फले तुर्भू मा दे संगोस्त्व कर्मनी तुम्हारा अधिकार तो केवल कर्म करने का है तो इश्वर के हाद में इसलिए ना कर्म से भाजना उचित है और ना ही कर्म के फल की आशा रखना उचित है मा दे संगोस्त्व कर्वणी तो खल का त्याग करते और उचित कर्म का त्याग ना करे ऐसे कर्म योगी को कैसे जाना जा सकता है माधा विश्याविनी वर्तंते निरहा रस्यदेहिना रसवर्जम रसोप्यस्याई परम द्रिष्टवा निववर्तते परवपार्थ जो स्वाद से छूपने के लिए भोजन का ही त्याग कर देता है बास्तव में उसके मन से स्वाद की लाज़ा कभी जाती ही ने उसे दोहरी हानी होती एक तो वो निर्बल हो जाता जिसके कारण परमात्मा को प्राप्ट करने का जो प्रेत्न निवारे उसे वो नहीं कर पाता और दूसरा तदा ही उसका मन स्वाद की लालसा से भरा रहता इसलिए भोजन का त्याग करने से उस्तम है स्वाद की लालसा का ही त्याग कर दिया जाए कर्म योगी अपने मन की सारी लालसाओं को खीच लेता है जीवन को कर्टब्य मानतर कारे अवश्य करता है किन्तु उन्तारे उसे जुड़ता नहीं और बाग जो वेक्ति अपने कारे उससे आशाएं और रिक्षा नहीं रखता उसी के कारे पून होते एक असपलता से दुखी होकर जिसका मन दोलता नहीं एक सता से आनंदित होकर जो स्वैम को सर्व श्रीष्ट नहीं मानता ऐसे ही वेक्ति को कर्म योगी कहते हैं और ऐसा वेक्ति जीवन में बार बार सफल होता है ध्यायतो विश्यान पुन्सा संगस देशु पजायते संगात संजायते कामा कामात प्रोधो भिजायते प्रोधात भवती सम्मोहम सम्मोहात स्मृती विभ्धमा स्मृती प्रिंशात वुद्धी नाशो वुद्धी नाशात प्रणश्यती हल्की आशा से कामना प्रकट होती है और कामना कातो स्वभाव है असंतुष्ट रहना असंतोश से प्रोध उत्पन होता और प्रोध से मुख जनता मुखे कारण विक्टी आचार और वैवार का ज्यान ही बूल जाता ज्यान के जाने से बुद्धी चली जाती अनुजित प्रकार के कारे होने लगते और समाज ऐसे विक्टी का शक्त्रू बन जाता और रंद में ऐसे मनुष्चिक पूर्टा बतन हो जाता